हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। इस वीडियो में बात करेंगे कि यार क्लास टेन से आप इलेवेंथ में आ गए हो, ठीक है। कुछ को स्ट्रीम मिल भी गई हो, कुछ अभी सस्पेंस बना हो किसी का, कोई अभी सोच रहा होगा, लेकिन हाँ जिन्होंने डिसाइड कर लिया स्ट्रीम उनको मिल गई है, तो मैं बात करता हूँ कि मैथ्स में कितने चैप्टर्स हैं, ठीक है, और क्या क्या आपका मतलब टफ लग सकता है, क्या क्या चीजें हम इस पर डिस्कस करने वाले हैं, और एक ओवरव्यू आपको मिल जाए क्लास टेन इलेवन मैथ्स का। तो पहली चीज तो यार कि क्लास टेंथ और इलेवेंथ में आपको थोड़ा डिफरेंस समझ में आएगा कि यार क्लास टेंथ में फिर भी लिमिटेड क्वेश्चन से काम चल जाता था, लेकिन इलेवेंथ में क्या है हर चीज थोड़ी वाइड हो जाएगी आपके लिए, मतलब आपको एक डिफरेंस देखने को मिलेगा। हो सकता है आपने चैप्टर बहुत अच्छे से कर लिया, स्कूल में टेस्ट हुए नंबर ही नहीं आ रहे हैं, ठीक है। उसका रीजन ये कि यार एनसीईआरटी पढ़ के आपके नंबर नहीं आएंगे, आपको पता है एमसीक्यू भी रहता है, बहुत कुछ होता है, केस स्टडी होते हैं, बहुत एक्स्ट्रा एफर्ट मारना पड़ता है। तो ये एक्स्ट्रा एफर्ट जो आपको मारना है उसके लिए आपको मतलब सीधी बात है ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, चीजें पता होनी चाहिए कैसे पढ़ना है, तो मैं आपको गाइड करता रहूंगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। तो अगर हम देखें यार कितने चैप्टर्स है टोटल, आप देखोगे 16 चैप्टर्स हैं हमारी बुक में, ठीक है। लास्ट ईयर कुछ डिलीटेड भी चैप्टर्स थे, वो भी वो हम किसी और वीडियो में बात कर लेंगे, लेकिन अभी आप बुक में देखोगे तो टोटल 16 चैप्टर्स हैं। तो जैसे हम देख सकते हैं चैप्टर वन हमारा सेट है, फिर सेकंड चैप्टर हमारा रिलेशन फंक्शन है, ठीक है, सेट हो गया, रिलेशन फंक्शन हो गया, ट्रिग्नोमेट्री है, पीएमआई है। अब पीएमआई जो था, चलो मैं बता ही देता हूं कि फोर्थ चैप्टर कोर्स में नहीं था अभी लास्ट ईयर। तो कॉम्प्लेक्स नंबर है, इसमें कुछ पार्ट डिलीटेड था, लीनियर इनइक्वालिटी है, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन है, बाइनोमियल थ्योरम है। तो ये सारी चीजें आप देख पा रहे हो। सीक्वेंस एंड सीरीज है, straight line, conic section, introduction to three D, limits and derivative, mathematical reasoning नहीं था, ये कोर्स में नहीं था हमारा, फोर्टीन चैप्टर भी कोर्स में नहीं था। स्टेट्स एंड प्रोबेबिलिटी, यहां पे आपको यार देखो अभी शुरुआत आप करो तो सारे चैप्टर से आपको करना है, सेट्स है, ये सारे चैप्टर्स आपको ढंग से अच्छे से शुरुआत करनी है। इसमें कोई अभी ये नहीं बताना चाह रहा हूं कि ये इंपॉर्टेंट है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, शुरुआत में ये सब नहीं होता, ये सब तो बीच का होता है कि जब पेपर आ गए तो भाई कौन सा ज्यादा पढ़े कौन सा कम पढ़े। तो अभी तो आप बिल्कुल शुरुआत से पढ़िए, ठीक है। इतने चैप्टर्स हैं, एक आपको आइडिया लग गया। तो और रही बात कि कौन सी बुक यूज करनी है, तो यार देखो आप कोई भी एक रेफरेंस बुक ले सकते हो, बाकी मैं आपको असाइनमेंट प्रोवाइड करवाता रहूंगा बीच बीच में, तो आप वो यूज करके बढ़िया से नंबर ला सकते हो। अब बात आई सर कहां से स्टार्ट करें, तो यार देखो ऐसा है, अगर आप पढ़ना चाहे तो बढ़िया से, ठीक है, क्वालिटी कंटेंट के साथ, तो यार बेटा मैंने पूरी एनसीईआरटी सॉल्व करवा दी थी लास्ट ईयर, तो आप पकड़ के आराम से एक्सरसाइज 1.1 चैप्टर्स 1 सेट्स। अब ये मत सोना चैप्टर एक्सरसाइज 1.1 है तो थ्योरी कहाँ है, जब आप करोगे एक्सरसाइज उससे पहले आपको पता है मैं थ्योरी भी बताता हूं, तो उसमें जो भी थ्योरी यूज हुई है वो मैंने बताई होगी। तो आप आराम से बिल्कुल लाइन से इस प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हो। यहां से आप अगर आप ये प्लेलिस्ट फॉलो करोगे तो सारे चैप्टर्स आपके कंप्लीट हो सकते हैं, ठीक है। तो आप डिसाइड कर लो कि कब तक आपको करना है, ठीक है। आप पैरेलल में अपने जेई की तैयारी को मेंटेन कर सकते हो और यहां से आप क्लास इलेवेंथ का पूरा कवर कर सकते हो। जेई का भी है प्लेलिस्ट में, वो मैं किसी जेई वाले वीडियो में डिस्कस कर लूंगा, लेकिन अभी आप मैं अभी आपको बहुत ज्यादा परेशान नहीं करना चाहता हूं। अभी आप बस ये सोचो कि भाई क्लास इलेवेंथ स्टार्ट करना है, सर की प्लेलिस्ट है, हम फर्स्ट एक्सरसाइज सेकंड एक्सरसाइज करना शुरू कर सकते हैं। अपनी एनसीईआरटी उठाओ और पढ़ना शुरू कर दो, तो धीरे धीरे चीजें आइडिया लगने लगेगा। थोड़ा देखो कि भाई टफ लग रहा है, इजी लग रहा है, क्या लग रहा है, ठीक है, पढ़ना जरा और मुझे कमेंट सेक्शन बताना आपको अभी इलेवेंथ में कैसा लगा, और अगर कोई एक्सरसाइज देख, देखना कैसा लग रहा है आपको, ठीक है। और कितने बच्चों ने पढ़ना शुरू कर दिया है अभी, क्योंकि मैंने लास्ट वीडियो बनाया तो मैंने बोला हेलो स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब लोग, I hope आप लोग पढ़ रहे होंगे। बच्चे कमेंट करें सर पढ़ रहे होंगे, अभी तो एग्जाम हुए हैं, तो <laughs> ये चीज़ भी है, लेकिन आप लोग देख लेना। तो मैंने आपको मैं बता दूं इस वीडियो कंक्लूजन क्या है, सिंपल कि भाई एक तो 16 चैप्टर्स हैं पूरे, उसमें दो डिलीटेड थे लास्ट ईयर, इस बार का भी नया आएगा तो उससे और आइडिया लग जाएगा क्या क्या डिलीटेड है, जैसे आएगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा। लेकिन आपको क्या करना है, अगर आपको पढ़ना है तो अपनी एनसीईआरटी पकड़ लो और करना शुरू कर दो, ठीक है, समझ में आया, इतनी सी बात है। तो स्टार्ट कर दो, अब मैंने आपको बता दिया स्टार्ट कर दो, अब रुकने की जरूरत नहीं है, ठीक है, तो क्योंकि आप पढ़ना तो है ही ना हम लोगों को। तो ये तो था जो बच्चे पीसीएम जिन्होंने मैथ्स लिए, बाकी बच्चे अपने अकॉर्डिंग देखें आपने कौन सी स्ट्रीम ली है और कैसे आपको बेस्ट करना है, नेट पे सर्च करो। ये बहुत क्रूशियल टाइम है, अगर आप यहाँ पे एक सही डायरेक्शन में चीज़ें कर पाओगे तो डेफिनेटली आप अपने गोल तक पहुंच जाओगे। गोल तक पहुंचना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। तो I hope आपको एक चीज़ बेसिक आइडिया लगाओ कि भाई कितने चैप्टर्स हैं, चैप्टर्स के नाम क्या क्या हैं, वो सारी चीज़ क्लियरिटी आई हो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना और कमेंट करके बताना कि आपको किस टॉपिक पर या क्या आपकी परेशानी, कहाँ पे डाउट्स आ रहे हैं, वो जरूर कमेंट सेक्शन में लिखें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। लास्ट में एक ही बात बोलूंगा कि आप सभी सफल हों। धन्यवाद।